देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
नमस्कार, मैं मेघा हिंदुस्तानी स्वागत करती हूं आपका देशनीति पर। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी अपने खिलाफ बोलने वाली आवाजों का दमन करने वाली। अब आप सोचेंगे इसमें नया क्या है? बीजेपी तो अक्सर उनके खिलाफ जो लोग कहते हैं, यानी कि प्रदर्शनकारियों के लिए कैसा रुख अपनाती है, आंसू गैस के गोले छोड़ देती है, बैरिकेडिंग कर देती है, लाठी चार्ज कर देती है, और जो लोग आवाज उठाते हैं उनका मुंह तो बंद कर दिया जाता है। तो अब ऐसा मैं क्यों कह रही हूं कि बीजेपी फिर से ऐसा करने वाली है? दरअसल दोस्तों, पहले तो गोदी मीडिया के जरिए ये किया जाता था, सरकारी एजेंसियां यानी ईडी सीबीआई का प्रयोग करके आवाज दबाने का काम इस देश में हुआ करता था। लेकिन अब भाजपा की एक नई स्ट्रैटेजी है और इस नए रणनीति के तहत आवाज बंद करने वालों में यूट्यूब शामिल है। जी हाँ, यूट्यूब socialmedia के अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स, Instagram, Twitter, तमाम तरीके जहां पर आम अब आदमी अपनी आवाज को बुलंद करता है, सरकार से सवाल पूछता है, गलत चीजों का मुखालफत विरोध करता है, उस पर अंकुश लगाने के लिए भारतीय जनता पार्टी सरकार ने एक नया दाव खेल दिया है। ये क्या दाव है आपको बताएंगे, लेकिन पहले प्रियंका गांधी वाड्रा के ट्वीट से शुरुआत करते हैं। प्रियंका गांधी लिखती है, हमें सबसे पहले स्वतंत्र अभिव्यक्ति और संगठन के अधिकार को हासिल करना चाहिए और इन अधिकारों की रक्षा ज्ञान देकर भी करनी चाहिए। ये बात 1922 में महात्मा गांधी ने कही। इसी के साथ पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मार्च 1940 में कहा था कि प्रेस की आजादी का मतलब ये नहीं होता जो चीजें हम छपी हुई देखना चाहे सिर्फ उन्हीं की अनुमति दे। इस तरह की आजादी से ना तो कोई अत्याचारी भी सहमत हो जाएगा। नागरिक स्वतंत्रताओं और प्रेस की आजादी का मतलब है कि हम जो चीजें न चाहे उनकी भी अनुमति दे और अपनी आलोचना बर्दाश्त करें। ये दो उदाहरण ये बताते हैं कि हमारे नागरिकों को मिली अभिव्यक्ति और प्रेस की स्वतंत्रता यूं ही नहीं मिली है। इसके लिए वर्षों तक लाखों लोगों ने लड़ाई लड़ी है। नागरिक स्वतंत्रता और प्रेस की आजादी हमारे शहीदों और स्वतंत्रता सेनानियों की महान विरासत है। आजाद भारत के इतिहास में कभी कोई सरकार नागरिकों को मिली स्वतंत्रता को कुचलने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। आज एक तरफ सत्ता के जोर से पूरे मीडिया को सरकारी भोंपू बना दिया गया है, दूसरी तरफ भाजपा सरकार broadcast bill लाकर digital media, social media, OTT platforms और यहां तक कि निजी हैसियत में बोलने लिखने वाले लोगों की जुबान पर ताला लगाने की तैयारी कर रही है। यह पूरी तरह अस्वीकार्य है। देश ऐसी हरकतों को बर्दाश्त नहीं करेगा।
अब आपको बता दूं कि आखिरकार ये broadcast bill क्या है। दरअसल ब्रॉडकास्ट रेगुलेटिंग सर्विसेज बिल के तहत भारतीय जनता पार्टी की ये मंशा है कि जो लोग socialmedia के जरिए सरकार से सवाल पूछ रहे हैं, सरकार की आलोचना कर रहे हैं और गोदी मीडिया द्वारा फैलाया गया झूठ, भ्रम, मैनिपुलेटेड फैक्ट्स, उससे पर्दा उठाने का काम कर रहे हैं, यानी कि socialmedia की ताकत को अब भाजपा ने आंक लिया है और इसके खिलाफ एक बिल पारित करने वाली है। इसे लेकर क्या लिखा है इंडियन एक्सप्रेस ने, नजर डाली। The broadcast bill says much about the BJP's opaque lawmaking. The secretive drafting of a far-reaching media regulation bill is just the latest manifestation of a troubling pattern that has emerged over the past decade and exemplifies a broader, more systematic shift in how the BJP government has approached the legislative process. खबर में ये लिखा है कि जिस तरीके से शांतिपूर्ण, गोपनीय तरीके से इस बिल को ड्राफ्ट किया जा रहा है, ये बात बताती है कि कैसे भाजपा आगे आने वाले समय में और अभी भी उनके लेजिस्लेटिव यानी कानून बनाने की प्रक्रिया में कैसे बदलाव आया है। पहले आपको पता है कि इस 10 सालों के मुकाबले अगर आप नेहरू के राज को देख लीजिए, राजीव गांधी, इंदिरा गांधी, किसी भी कांग्रेस के राज को देख लीजिए, तो आपको एक भारी अंतर पता चलेगा। वर्तमान सरकार आलोचना बर्दाश्त नहीं कर सकती, वर्तमान सरकार कुछ भी ऐसा बर्दाश्त नहीं कर सकती जो उनके खिलाफ चला जाए। मसलन अब देखने को मिल रहा है कि इस रेगुलेटिंग एक्ट, ये जो ब्रॉडकास्ट रेगुलेटिंग सर्विसेज बिल है, इसके माध्यम से Digital media की आवाज को बंद कर दिया जाएगा, ताकि गोदी मीडिया जो आपको दिखा रहा है आप उसको सच मान लें और Digital media जिस बात को सवाल खड़ा करता है, जिस बात की ओर इशारा करता है, सत्ता तक कपकपा जाती है जिस Digital media की ताकत से, उस Digital media पर जो है रोक लगाने की ये साजिश चल रही है। आपको थोड़ा बारीकी से बताती हूँ कि आखिरकार क्या सरकार प्लान कर रही है, ता-, ताकि आपको समझ आए कि इस ब्रॉडकास्टिंग बिल के जरिए कैसे आम आदमी की जुबान जो है खींचने का, लगाम लगाने का, मुख बंद करने का काम यहाँ बीजेपी की सरकार कर रही है। देखिए, नजर डालिए। एक खबर भी छपी है अमर उजाला की, पहले इस पे बात करते हैं, फिर दिखाती हूँ आपको कि क्या है इस एक्ट में। टेलीकॉम एक्ट, प्रसारण सेवा विधेयक स्वतंत्रता के लिए खतरा, कांग्रेस ने कहा ऑनलाइन निगरानी चाहती है सरकार। यानी पवन खेड़ा से लेकर प्रियंका गांधी वाड्रा तक सबने इस बात को कहा है कि कैसे प्रेस की स्वतंत्रता तो पहले ही बीजेपी ने छीन ली है और अब Digital media पर भी जो है शिकंजा कसना चाह रही है। इसको लेकर मैं आपको थोड़ा सा और इनसाइड इंफॉर्मेशन दे दूं ताकि आपको पता चले कि ये पूरा मामला है क्या और क्या सरकार जो है इसके तहत करने की योजना बना रही है। तो आइए बात करते हैं इसके बारे में भी। Regulating socialmedia accounts as digital news broadcasters. YouTubers and Instagrammers who get paid a share of advertising revenue or enable paid subscriptions or even monetize their socialmedia presence through affiliate activities will be regulated as digital news broadcasters if they broadcast news and current affairs. यानी ये broadcast bill वो तमाम लोगों पे लागू होगा जो मोनेटाइजेशन ऑन कर रखा है जिसने, यानी जिनका पेड है, अफिलिएशंस है, जो भी वीडियोस बना रहे हैं, यानी कि अब पेड से आप खुद समझ सकते हैं या मोनेटाइजेशन से भी आप समझ सकते हैं कि उनका चैनल जो है एक रिकॉग्नाइज्ड है या थोड़ा बड़ा है, ताकि, अ, जो लोग उनको देख रहे हैं उन व्यूअर्स तक भी वो बात ना पहुंच पाए। इसीलिए यहाँ पे पेड मोनेटाइजेशन का जिक्र किया गया है कि जो मोनेटाइज चैनल है उन पर शिकंजा कसने की तैयारी है। It is worth noting that the bill might even cover creators on TikTok, even though the application is banned in India, as it expands definition on the applicability. हो सकता है टिकटॉक और टिकटॉक जैसी और भी एप्लीकेशंस पर, हालांकि भारत में टिकटॉक बैन है लेकिन और भी देशों में चल रहा है और बहुत से ऐसे ऐप्स हैं जिसमें पॉलिटिकल कंटेंट शेयर होता है, तो उन सारे जहां भी पॉलिटिकल कंटेंट शेयर होता है उन तमाम socialmedia प्लेटफॉर्म्स की निगरानी अब सरकार करने वाली है। आगे देखिए, There is no minimum threshold, nor is there a plan to create a minimum threshold for designating entities as digital news broadcasters, and the same rule applicable to an online paper news portal, etc., are also applicable to those who post news and current affairs on social media as part of a systematic business, professional or commercial activity. जो भी बिजनेस के तौर पर, कमर्शियल तौर पर अपनी राय भी शेयर कर रहे हैं, उन लोगों की आवाज को भी यहाँ नकेल खींचने का काम सरकार करेगी। YouTubers and Instagrammers, perhaps TikTok creators beyond a certain threshold of users will have the intimate the Indian government of the existence within a month of the bill being passed and registered with the three-tier regulatory structure previously applicable to streaming services like Amazon Prime Video, Netflix and Disney Plus Hotstar. यानी कि जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पहले हुआ करते थे, जैसे डिज्नी हॉटस्टार हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, अमेजॉन प्राइम हो गया, ये लोग अपने आप को सरकार के थ्रू रजिस्टर कराते थे। एक प्रॉपर एक इनका सेंसर बोर्ड होता था जिसे ये देखा जाए इनका कंटेंट जो है वो सेंसर बोर्ड के रेगुलेशंस को वायलेट तो नहीं कर रहा, उसके खिलाफ तो नहीं जा रहा। और अब आपको अपना socialmedia अकाउंट भी सरकार के थ्रू वेरीफाई कर, करवाना पड़ेगा। अगर आप वेरीफाई करवाते हैं, वहां पे पूरा का पूरा स्कैनिंग होता है कि आप कुछ और तो शेयर नहीं करें सरकार के विरुद्ध, या कोई ऐसी चीज तो शेयर नहीं करे जो सरकार को पसंद नहीं है, तो शायद आपके खिलाफ भी एक्शन हो सकता है। They will also have to create a content evaluation committee at their own cost, which will need to check all content before it gets published. Social media companies that do not provide the government with information about their users will face criminal liability.
Account sharing news must notify the government with their details within a month of the bill's notification and comply with the three-tier regulatory structure regardless of platform or follower count. The bill also brings within its scope advertising networks as advertising intermediaries. यानी कि भारतीय जनता पार्टी अब लोगों की आवाज इस कदर दबाना चाहती है कि पहले कहा गया है अगर आप मोनेटाइज कर रहे हैं चैनल को, आप अपना कुछ भी न्यूज से रिलेटेड इंफॉर्मेशन डाल रहे हैं तो आपको सरकार को इंफॉर्मेशन पहुंचानी होगी। और इसके बाद एक इवेल्युएशन टीम भी बनाई, बनाई जाएगी जिससे पता किया जाएगा आपका कंटेंट ठीक है नहीं है, जाने लायक है जाने लायक नहीं है। और अगर आप रजिस्टर नहीं कराते हैं तो आपके खिलाफ क्रिमिनल चार्जेस, क्रिमिनल केसेस भी की जा सकती है। अब जरा सोचिए, आपको अपने विचार साझा करने के लिए आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे और आप करना है तो आपको सरकार के विरुद्ध नहीं बोलना पड़ेगा, क्योंकि सरकार तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं डाइजेस्ट कर पाएगी ना कि सरकार के खिलाफ कुछ बोल रहा है और कंटेंट इवेल्युएशन में उसको जो है पास कर दिया जाए। अब जरा सोचिए कि लोगों ने socialmedia की ताकत को इस कदर समझा कि आज Twitter से लेकर Instagram, Instagram से लेकर आज यूट्यूब तक सिर्फ और सिर्फ बीजेपी की परखच्चे उड़ाने का काम किया जाता है। सब समझा जाता है कि सरकार कैसे आम लोगों को मूर्ख बना रही है। अब बीजेपी को ऐसा लग रहा है कि शायद उनके हार का कारण यही है, तो मरता क्या ना करता और साम दाम दंड भेद करने में तो भाजपा आगे है ही, और इसीलिए अब ये आखिरी मौका भाजपा के पास है, आखिरी जो पैंतरा आजमा रही है कि सरकार यूट्यूबर्स का भी मुंह बंद करना चाहती है, यूट्यूब के पत्रकारों का भी जो है शांत कराना चाहती है ताकि उनके खिलाफ कोई भी बोले ना। क्या लगता है आपको इस पूरी रिपोर्ट पर? कमेंट करके बताइए हमें। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत और देखते रहिए देशनीति।